आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया गया है 400 मीटर लंबी एक ट्रेन 300 मीटर लंबे पुल को 70 सेकंड में पार करती है तो ट्रेन की गति क्या रही होगी? हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। नंबर एक, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा दिया गया है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा दिया गया अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा और चौथा दिया गया छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए, यहाँ पर हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर इसको प्लेटफॉर्म ले सकते हैं और दूसरा हमें ट्रेन दी गई है। ट्रेन प्लेटफॉर्म की ओर इस तरह से बढ़ रही है तो ट्रेन की लंबाई 400 मीटर लंबी ट्रेन है तो यहाँ पर लंबाई ले लेते हैं 400 मीटर। इसके बाद हमें दिया गया है प्लेटफॉर्म की लंबाई, इसको मान लेते हैं 300 मीटर। तो प्लेटफॉर्म के ऊपर जाएगी तो हम जानते हैं यहाँ पर दूरी बराबर किसकी कितनी है 400 मीटर और प्लस 300 मीटर। तो कुल दूरी कितनी तय करनी है? कुल दूरी हमारे पास तय करनी होगी 400 प्लस 300, दूरी हमेशा जुड़ जाती है। 400 प्लस 300 बराबर 700 मीटर की दूरी तय करनी है। प्लेटफॉर्म तो चलेगा नहीं, चलेगी तो सिर्फ ट्रेन, तो चाल तो सिर्फ ट्रेन की रहेगी। चाल अगर सिर्फ ट्रेन की रहेगी तो ट्रेन की गति कितनी है यहाँ पर? ट्रेन की गति चाल बराबर किसके होता है? चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, यानी 700 है और कितने सेकंड में है? 70 सेकंड में है। जीरो से जीरो चला जाएगा, सात से सात चला जाएगा, यानी आप कह सकते हैं कि ये जो होगा 10 सेकंड लेगा, तो 10 मीटर प्रति सेकंड, 10 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगी चाल। तो अगर हमें मीट, ये मीटर प्रति सेकंड हो जाएगी, तो मीटर प्रति सेकंड में अगर हम ऑप्शन देखते हैं तो किलोमीटर प्रति घंटे में है, तो हम कह सकते हैं कि एक मीटर प्रति सेकंड में, एक मीटर प्रति सेकंड में हमारे पास होता है अट्ठारह बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा होता है। तो अगर हम इसको देखते हैं कि यहाँ 10 मीटर है तो 10 में कितना हो जाएगा, 10 मीटर प्रति सेकंड में हम कह सकते हैं अट्ठारह बटे पाँच गुना दस, काट देते हैं इसको, दो बार चला जाएगा, दो बार जाएगा तो हमारे पास अट्ठारह दूना छत्तीस आएगा, तो छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा ये इसका उत्तर रहा है, घंटे ये इसका उत्तर रहा है। इसको हम ऑप्शन में देख सकते हैं, ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन नंबर चार हमारा सही उत्तर रहा है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।